हमारे यूट्यूब चैनल एंस्पाय एड़ पॉइंट में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम टमाटर के साथ फाइदे के बारे में जानेंगे टमाटर एंटियोक्सिडंट लाइकोपीन का प्रमुखाहार स्रोथ है जो हृदे रोग और कैंसर के कम जोकिम सहित कई स्वास्थे लाभों से जुड़ा हुआ है टमाटर विटामिन C, विटामिन के एक पोटेशियम, फोलेट, विटामिन B9, जैसे कई विटामिन और खनिजों का एक अच्छा स्रोथ है आमतोर पर लाल होने पर टमाटर पीले, नारंगी, हरे और बैंगनी सहित कई प्रकार के रंगों में भी आ सकते हैं टमाटर की कई उप प्रजातियां अलग-अलग आकार और स्वात के साथ मौजूद है एक, टमाटर ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है टमाटर में लाइको पीन भी रक्चाप को कम करने के लिए दिखाया गया है टमाटर पोटेशियम में भी सम्रिध हैं, एक खनिज जो निम्र रक्चाप के स्तर के लिए जाना जाता है ऐसा इसलिए है क्योंकि पोटेशियम सोडियम के प्रभाव को कम करता है वास्तव में आप जितना अधिक पोटेशियम का उपभोग करते हैं, उतनी अधिक सोडियम आप मूत्र के माध्यम से खो देते हैं इसके अलावा पोटेशियम आपके रक्च वाहिकाओं की दिवारों में तनाव को कम करता है, आगे रक्चाप को कम करता है 2. टमाटर वजन घटाने में मदद करता है टमाटर का रस शरीर के वजन, शरीर की फैट और कमर की परिदी को काफी कम कर सकता है यह कॉलेस्टरॉल के स्थर को भी कम कर सकता है जो वजन बढ़ाने में योगदान कर सकता है एंटियोक्सिडन का एक बड़ा स्रोथ होने के अलावा टमाटर फाइबर में भी सम्रिध हैं और कैलोरी में कम हैं इसलिए वेत्रिप्ती को बड़ावा देते हैं और यहां तक कैलोरी का सेवन कम करते हैं जिससे वजन कम करने में मदद मिलती है 3. टमाटर त्वचा और बालों के स्वास्थे में सुधार करता है अधिकांच सौंदर्य उप्षारों में टमाटर एक महत्वपूर्ण घटक है वे बड़े चिद्रों को ठीक करने, मुहासे का इलाज करने, धूप की कालिमा को शांत करने और सुस्थ त्वचा को पुनर जीवित करने में मदद करते हैं टमाटर विशेश रूप से लाइकोपीन में एंटियॉक्सिदेंट, सेलूलक शती और त्वचा की सूजन से लड़ते हैं चार, टमाटर द्रिश्टी में सुधार करता है टमाटर विटामिन A से भरपूर होते हैं, जो एक कारण है कि वे आपकी आँखों के लिए उपक्रिश्ट हैं आपकी आँखों के रेटिना विटामिन A पर निर्भर करते हैं, और विटामिन के निम्स्तर, समय के साथ अंधापन का कारण बन सकते हैं टमाटर काउंटर में लाइकोपीन मुक्त कंड क्षती, जो अन्य था आपकी आँखों को प्रभावित कर सकते हैं। उच्च लाइकोपीन स्तर वाले लोगों में उम्र से संबंदित धब्वेदार अद्पतन का कम जोकिम था। लाइकोपीन आँखों को सूरज की क्षती से भी बचाता है। टमाटर पाचन संबंदी स्वास्थय को बढ़ाता है। टमाटर क्लोराइट का अच्छा स्रोथ हैं, जो पाचन रस का एक आवश्यक घटक है। गैस्ट्रिक कैंसर को रोकने में टमाटर में लाइकोपीन की प्रभावकारिता। टमाटर में फाइबर यहां भी मदद करता है। 100 ग्राम टमाटर आपको 2 ग्राम फाइबर, घुलनशील और अगुलनशील फाइबर देता है, जो आगे चलकरांद के स्वास्थय को बढ़ावा देता है। 6. टमाटर ब्रेन पौवर बढ़ाता है। हमारा मस्तिष्क, ओमेगा माइनस 3 फैटी एसिट की उच्छ सांधरता को देखते हुए, मुखकनो द्वारा नुकसान के लिए विशेश रूप से कमजोर है। टमाटर, लाइकोपीन और बीटा केरोटीन और अन्या अंटियोक्सिडंट में सम्रिध होने के कारण इस से निपटने में मदद कर सकता है। वास्तव में टमाटर जब जैतून के तेल के साथ लिया जाता है, तो बहतर प्रभाव हो सकते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि टमाटर में केरोटीन और फैट जैतून का तेल में घुल जाता है और रख द्वारा आसानी से अव्शोशित हो जाता है। साथ, टमाटर लिवर स्वास्थय को बढ़ावा देता है। टमाटर में मौझूद लाइकोपीन डीने को नुकसान पहुंचाने वाले एजेंटों को नश्ट कर देता है, जिससे यकृत के स्वास्थय को बढ़ावा मिलता है। टमाटर में कुछ B-complex vitamin B होते हैं जो यकृत के स्वास्थय को बनाई रखते हैं। मानव शरीर में यकृत एक मात रंग है जो प्राकृतिक उत्थान में सक्षम है। यह खोए हुए उतक को पुनाहुत्पन कर सकता है और यदि मामूली क्षती होती है तो 25% पूरे लिवर में पुनाहुत्पन कर सकते हैं। जैसा की हमने देखा टमाटर लिवर की रक्षा करते हैं और लिवर डिटॉक्सिफिकेशन में मदद करते हैं। हमारे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें